इस वीडियो का टॉपिक है कैरेक्टर इनपुट एंड आउटपुट। इसमें हम दो फंक्शंस देखेंगे, get char and put char. Get char user से एक कैरेक्टर इनपुट लेता है और पुट कैर यूज़र की स्क्रीन पर एक कैरेक्टर आउटपुट करता है। हम कुछ प्रोग्राम्स देखेंगे जिसमें सबसे पहले हम देखेंगे एक ऐसा प्रोग्राम जो एक कैरेक्टर इनपुट लेता है और उसी कैरेक्टर को आउटपुट कर देता है। बेसिकली वो कॉपी करता है इनपुट से आउटपुट में एक कैरेक्टर एट अ टाइम। फिर हम देखेंगे एक प्रोग्राम जिसमें हम कैरेक्टर्स को काउंट करेंगे। फिर हम एक लाइन काउंटिंग का प्रोग्राम देखेंगे और एक वर्ड काउंटिंग का प्रोग्राम देखेंगे। इन सभी में हम गेट कैर और पुट कैर का यूज़ करेंगे। हम अपनी स्क्रीन पर एक सिंपल सा प्रोग्राम देख सकते हैं। यहाँ पर हमने include S T D I O dot H किया है क्योंकि standard input output header file में ही हमें गेट कैर और पुट कैर फंक्शंस मिलते हैं। मेन फंक्शन के अंदर हमने एक इंट सी लिया है। इस इंट में हम गेट कैर फंक्शन से कैरेक्टर इनपुट कराएंगे। हम यहाँ पर कैर सी ना लेके एक इंट सी ले रहे हैं। गेट कैर एक कैरेक्टर इनपुट करके सी में डालेगा और पुट कैर सी को ही एक आर्ग्यूमेंट के तौर पे लेता है और स्क्रीन पर आउटपुट करेगा। तो यहाँ पर हमने एक ए इनपुट दिया और ए आउटपुट आया। अब बात करते हैं हमने यहाँ पे इंट सी क्यों लिया है और कैर सी क्यों नहीं लिया है। जब हम एक स्ट्रीम ऑफ कैरेक्टर्स को पार्स करते हैं या फिर हम एक फ़ाइल लेते हैं और गेट कैर से उससे बार बार कैरेक्टर्स इनपुट कराते हैं, तो जैसे ही हमारा इनपुट एंड होगा वहाँ पर गेट कैर एक स्पेशल नंबर जनरेट करता है जो कि सिंबॉलिक कांस्टेंट में होता है एंड ऑफ फाइल। क्योंकि एंड ऑफ फाइल एक सिंबॉलिक कांस्टेंट है तो एंड ऑफ फाइल की वैल्यू हर एक मशीन पर डिफरेंट होती है। एंड ऑफ फाइल की वैल्यू ऐसी होनी चाहिए कि वो किसी कैरेक्टर के इक्वल ना हो, उसके अलावा वो कोई भी वैल्यू हो सकती है। गेट कैर अगर कुछ भी रिटर्न करता है तो सी को इतना बड़ा होना चाहिए कि वो उसको स्टोर कर पाए। अगर गेट कैर एक कैरेक्टर रिटर्न कर रहा है तो सी में कैरेक्टर तो स्टोर हो ही जाएगा, क्योंकि इंट क्योंकि कैर बेसिकली एक क्योंकि कैर बेसिकली एक इंट ही होता है। एक कैरेक्टर को इनपुट करना बेसिकली एक इंटीजर को इनपुट करना ही है, लेकिन इंटीजर आमतौर पर कैर से बड़ा होता है। आमतौर पर हमारी मशीन्स में इंटीजर हमको फोर बाइट्स का मिलेगा, जबकि कैरेक्टर आमतौर पर टू बाइट्स का मिलता है। क्योंकि इंट के जो साइज़ है वो कैरेक्टर से बड़ा है, तो हम गेट कैर से जो भी वैल्यू रिटर्न होती है, भले ही वो एंड ऑफ फाइल हो, तो हम उसको सी में स्टोर कर सकते हैं। हम इंट को बिल्कुल वैसे ही यूज़ कर सकते हैं जैसे हम कैर को यूज़ करते हैं। तो हम पुट कैर में अगर सी को डालें तो एक्चुअली वो सिंपली कैरेक्टर ही आउटपुट करेगा।
तो अब मैंने सोर्स कोड को एडिट करके हमारे फर्स्ट प्रोग्राम के बराबर बना दिया है। ये हमारा फर्स्ट प्रोग्राम है, यानी copy input to output one character at a time. तो यहाँ पर हमने सिंपली ये चेंज किया है कि हम गेट कैर को एंड ऑफ फाइल से कंपेयर कर रहे हैं। अगर सी एंड ऑफ फाइल के बराबर नहीं है, यानी अभी भी इनपुट बचा हुआ है, तो हम स्क्रीन पर प्रिंट करेंगे और फिर से अगला इनपुट ले लेंगे। तो मैं इनपुट देता हूँ ए, ए प्रिंट हुआ, बी, बी आउटपुट पे आया, सी, सी आउटपुट पे आया। अब मैं नई लाइन पे अगर एंड ऑफ फाइल दूँ तो ये प्रोग्राम एंड हो जाएगा। एंड ऑफ फाइल कोई कैरेक्टर नहीं है तो हम उसे कीबोर्ड पर रिप्रेजेंट नहीं कर सकते। तो एंड ऑफ फाइल देने का तरीका लिनक्स और मैक पे कंट्रोल डी है और विंडोज़ सिस्टम्स पे कंट्रोल जेड है। फिर मैंने एंटर दबाया तो मैं कंसोल के बाहर आ गया। ये पिछले प्रोग्राम का एक मॉडिफाइड वर्जन है। यहाँ पर मैंने c equals get char को वाइल की कंडीशन के अंदर ही डाल दिया है। तो गेट कैर एक कैरेक्टर रीड करेगा, फिर c में डालेगा। अब क्योंकि एक असाइनमेंट है तो c की जो वैल्यू होगी वही रिटर्न भी होगी। अब उस रिटर्न वैल्यू को एंड ऑफ फाइल से कंपेयर किया जाएगा। अगर एंड ऑफ फाइल नहीं रीच हुआ है तो उसको प्रिंट कर देंगे। अगर एंड ऑफ फाइल रीच हो गया है तो हम वाइल के बाहर आ जाएंगे। अब क्योंकि पुट कैर केवल वाइल का इकलौता स्टेटमेंट है तो हमें ब्रेसेस की ज़रूरत भी नहीं है। तो इसको हम चला के देखते हैं। ए इनपुट देने पे ए आउटपुट आ रहा है, बी इनपुट देने पे बी आउटपुट आ रहा है, सी इनपुट देने पे सी आउटपुट आ रहा है। और अगर मैं अब कंट्रोल डी दूँ तो हम प्रोग्राम के बाहर आ गए। अब ये एक कैरेक्टर काउंटिंग प्रोग्राम है। मैंने पिछले प्रोग्राम में कुछ मॉडिफिकेशन करे हैं। अब जब भी एक कैरेक्टर इनपुट होगा और वो एंड ऑफ फाइल नहीं होगा तो हम एक लॉन्ग वेरिएबल को, जो मैंने लॉन्ग काउंटर लिया है, उसको हम इंक्रीमेंट कर देंगे। लॉन्ग काउंटर मैंने इसलिए लिया है क्योंकि लॉन्ग की जो रेंज होती है, रेंज ऑफ वैल्यूज़ जो लॉन्ग स्टोर कर सकता है, वो इंट से काफ़ी बड़ी होती है। तो हम लॉन्ग काउंटर को इंक्रीमेंट कर देंगे और प्रिंटफ से हम L D, percent L D दे के लॉन्ग को प्रिंट कर देंगे। तो मैं देख सकता हूँ कि 15 कैरेक्टर काउंट आया हाय how are you का। तो ये था हमारा second program. Character counting basically simply get char आते ही हमें एन सी को इंक्रीमेंट करना था इसमें। अगर हम यहाँ पर देखें तो हमने वाइल की जगह एक फॉर लूप यूज़ किया। हमने लॉन्ग की वैल्यू को फॉर के अंदर ही इनिशियलाइज़ कर दिया। हमने फॉर की कंडीशन में get char not equal to for की कंडीशन डाल दी। जैसा कि हमने फॉर की वीडियो में देखा था, फॉर लूप की वीडियो में इनिशियलाइजेशन किसी भी वेरिएबल का किया जा सकता है, कंडीशन कोई भी कंडीशन हो सकती है और इंक्रीमेंट भी किसी भी वेरिएबल को किया जा सकता है। तो ये फॉर वीडियो का एक अच्छा एग्जाम्पल बन सकता है।
तो ये फॉर लूप ऐसे चलेगा कि हम लॉन्ग एन सी को इनिशियलाइज़ करेंगे, फिर चेक होगा क्या अगला कैरेक्टर एंड ऑफ फाइल तो नहीं है। अगर अगला कैरेक्टर एंड ऑफ फाइल नहीं है तो एक एम्प्टी स्टेटमेंट को हम रन करेंगे। ये एम्प्टी स्टेटमेंट बेसिकली कुछ नहीं करेगा। फिर हम एन सी को इंक्रीमेंट कर देंगे। अगर इसी तरीके से get char end of file के बराबर हो जाता है तो हम फॉर के बाहर आ जाएंगे। जब हमने दो लाइन में इस इनपुट को दिया तो हमें कैरेक्टर काउंट दे रहा है सिक्स, यानी ए के बाद back slash N new line भी काउंट हुआ और बी सी डी के बाद back slash N new line भी काउंट हुआ। तो इस तरीके से टू प्लस फोर का काउंट टोटल होके दे रहा है सिक्स। ये हमारा प्रोग्राम है लाइंस काउंट करने के लिए। ये प्रोग्राम थ्री है। यहाँ पर हमने एक इंट सी लिया है जो कि गेट कैर का इनपुट, जो कि गेट कैर के द्वारा रिटर्न किया गया कैरेक्टर स्टोर करेगा। एन एल न्यू लाइंस का काउंटर है। गेट कैर से जो कैरेक्टर रिटर्न होगा वो सी में स्टोर होगा। फिर सी जो वैल्यू स्टोर करेगा उसको हम एंड ऑफ फाइल से कंपेयर करेंगे। अगर ये एंड ऑफ फाइल नहीं है, यानी हमारा इनपुट अभी तक एंड नहीं हुआ है, तो हम सी को देखेंगे क्या वो न्यू लाइन तो नहीं है। Back slash N new lines को रिप्रेजेंट करता है। लाइन काउंटिंग में सिंपल सा लॉजिक ये है कि जितनी न्यू लाइंस होंगी उतने ही लाइंस एक्चुअली होंगी। यहाँ पर ए बी के बाद में एक्चुअली एक न्यू लाइन है जो कि छुपी हुई है, बैक स्लैश एन, और सी डी के बाद भी एक न्यू लाइन है, बैक स्लैश एन। तो अगर हम इन बैक स्लैश एन्स को काउंट करें तो हम लाइंस को भी काउंट कर सकते हैं। ये न्यू लाइन कैरेक्टर एक्चुअली छुपा हुआ होता है क्योंकि ये एक एस्केप सीक्वेंस है, लेकिन एस्केप सीक्वेंस भी एक्चुअली एक सिंगल कैरेक्टर होता है जो कि सिंगल कोट्स के अंदर होता है। तो हम सीधे सीधे न्यू लाइंस को कंपेयर करने के लिए back slash N single quotes के अंदर, यानी न्यू लाइंस को सिंगल कोट्स के अंदर सी के इक्वल कंपेयर कर सकते हैं। एक बार हमको पता चल गया कि न्यू लाइन कहाँ पे है तो हमको ये पता चल जाएगा कि कितनी लाइन है, और हमको ये भी पता चल जाएगा कि नंबर ऑफ़ लाइंस जस्ट एक इंक्रीमेंट करना है। तो हमने एक वाइल के अंदर एक इफ़ दिया और उस इफ़ के अंदर न्यू लाइन इंक्रीज़ कर दिया। फिर प्रिंट एफ न्यू लाइन को प्रिंट कर देगा। तो अगर मैं देखूं ए बी, फिर अगली लाइन पे सी डी और अगली लाइन पे ई एफ, इसका आउटपुट आ रहा है थ्री, क्योंकि यहाँ पर तीन हिडन न्यू लाइंस हैं, ए बी के जस्ट बाद, सी डी के जस्ट बाद और ई एफ के जस्ट बाद, जो कि हमको एक्चुअली आउटपुट पर दिख नहीं रही हैं, पर एक्चुअली वो प्रेजेंट हैं। तो ये है हमारा आखिरी और फाइनल प्रोग्राम। ये वर्ड काउंटिंग प्रोग्राम है। इसमें मैंने लिए हैं वेरिएबल्स सी, Number of lines N L number of words N W number of characters N C और एक स्टेट हमने हैश डिफाइन से इन और आउट नाम के दो सिंबॉलिक कॉन्स्टेंट्स बनाए हैं। हमने स्टेट को सबसे पहले आउट यानी ज़ीरो की वैल्यू से इनिशियलाइज़ किया। हमने एन एल एन डब्ल्यू और एन सी को ज़ीरो की वैल्यू से इनिशियलाइज़ किया। जब हम लोग इस तरह से वेरिएबल्स को इनिशियलाइज़ करते हैं तो उसका मतलब एक्चुअली ये होता है, क्योंकि assignment operator right to left associative है। तो सबसे पहले एन सी ज़ीरो की वैल्यू से इनिशियलाइज़ होता है, फिर एन सी की जो भी वैल्यू है यानी ज़ीरो ये एन डब्ल्यू में जाएगी, फिर एन डब्ल्यू की जो भी वैल्यू होगी वो एन एल में जाएगी। हमने गेट कैर से सी में एक वैल्यू डाली जो कि हमने एंड ऑफ फाइल से कंपेयर करी। अगर ये एंड ऑफ फाइल नहीं है यानी कोई कैरेक्टर है तो हम नंबर ऑफ़ कैरेक्टर्स को इंक्रीमेंट कर देते हैं। अगर हमारा जो कैरेक्टर अभी अभी हमने सी में डाला है वो न्यू लाइन है तो हम नंबर ऑफ़ लाइंस इंक्रीमेंट कर देंगे। अगर हमारा करंट कैरेक्टर स्पेस है, न्यू लाइन है या टैब स्पेस है तो हम अभी किसी वर्ड के अंदर नहीं हो सकते। जैसे इसी को ले लें, नॉट इन अ वर्ड, तो जैसे हम इस स्पेस वाले जगह पे हैं, तो अगर हम इस स्पेस में हैं नॉट और इन के बीच में, तो ये पहली कंडीशन ट्रू है। अगर न्यू लाइन की बात करें तो हम वर्ड के अगर जस्ट बाद में हैं, यानी यहाँ पर न्यू लाइन है, तो ये सेकंड कंडीशन ट्रू हो जाएगी। और अगर बीच में एक टैब स्पेस है तो ये थर्ड कंडीशन ट्रू हो जाएगी। इन तीनों ही कंडीशंस में एक्चुअली हम किसी वर्ड के अंदर नहीं हैं, तो हमने स्टेट को आउट कर दिया। और अगर हम ऑलरेडी किसी वर्ड के अंदर नहीं हैं तो ये पक्की बात है कि हमारा अगला कैरेक्टर किसी वर्ड के अंदर ही होगा। अगर हम एग्जैक्टली नॉट और इन के बीच वाले स्पेस में हैं तो हमारा अगला कैरेक्टर आई होगा और आई वर्ड इन के अंदर आता है, तो हमने स्टेट को इन कर दिया और नंबर ऑफ वर्ड्स को इंक्रीमेंट कर दिया। तो अगर मैंने इनपुट दिया hi how are you, I am fine, तो इसमें हम देख सकते हैं कितने कैरेक्टर, कितनी न्यू लाइन और कितने स्पेसेस हैं। सबसे पहले हमने इनपुट, सबसे पहले हमने आउटपुट किया है न्यू लाइंस, तो हमें पता है यहाँ पर एक, दो और तीन न्यू लाइंस हैं और वही हमारा पहला आउटपुट है। तो तीन न्यू लाइन सही प्रिंट हुई। हमको ये देखना होगा कितने नंबर ऑफ वर्ड्स हैं। Second output number of words है, तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात, सात वर्ड्स हैं और हमारा सेकंड आउटपुट सेवन है। तो नंबर ऑफ़ कैरेक्टर्स 25 आ रहे हैं। अगर हम काउंट करें two, three, five, three, eight, three, eleven, twelve, fourteen, fourteen और फोर एटीन, ये न्यू लाइन नाइनटीन, Twenty, twenty one, twenty two, twenty three, twenty four और लास्ट में ट्वेंटी फाइव। तो हमारी नंबर ऑफ़ कैरेक्टर्स भी ट्वेंटी फाइव आ रहे हैं।